क्या आप Malta आ चुके हो और आपके पास अभी तक job nahi hai? मतलब जिस भी कंपनी में आप आए हो उन्होंने आपको अभी तक job प्रोवाइड नहीं किया हुआ। तो ये कॉमन चीज़ हो गया है Malta में। पहले जब मैं आया था तो ऐसा नहीं था, कोई भी जॉबलेस नहीं था, लेकिन अब बहुत सारे मुझे मैसेज आते हैं कि job nahi hai मेरे पास, कहीं job लगवा दो। ये नॉर्मल हो गया है अब। इवन मेरा फ्लैटमेट जो है उसको भी तीन महीना हो गया, अभी तक job Mila नहीं है। तो मैंने उसको बोला भी था कि कहीं ना कहीं मैं लगवा देता हूँ पार्ट टाइम के लिए, लेकिन वो एग्री हुआ नहीं, क्योंकि वो फ्री में ही आया ऑलमोस्ट, ज़्यादा पैसे उसके लगे नहीं थे, दुबई से आया था वो, तो उसकी अपनी सेविंग थी, उस पैसे से आया था, जिस वजह से उसको टेंशन नहीं है। लेकिन कई लोग को टेंशन होती है क्योंकि कर्जा लेके आए होते हैं, कोई छः लाख सात लाख, कोई ऐसा तो है नहीं कि सारे बंदे ऐसे ही आते हैं। तो इस बारे में मैं पूरी चर्चा करने वाला हूँ मैं कि ये होता क्यों है। जब भी आप किसी भी एजेंट से काम करवाते हो, सबसे पहले तो आप उनसे पूछा करो कि जो जिस कंपनी में मैं जा रहा हूँ, क्या मुझे जाते ही मुझे काम मिलेगा, कार्ड बन जाने के बाद, कहने का मतलब है, क्योंकि तुरंत तो आपको कोई job, job देता नहीं है जब तक आपका टीआरसी कार्ड ना बने। और टीआरसी कार्ड बनने में मोटा मोटा आप मान के चलो डेढ़ महीना लग ही जाता है मोटा मोटा, नहीं तो जल्दी जल्दी अगर आपका सारे डॉक्यूमेंट रेडी हों तो एक महीने में हो जाता है, अगर आपकी अपॉइंटमेंट पहले लेके रखी हो Malta आइडेंटिटी की। तो बहुत लोग आए हैं जिन लोगों को job ही नहीं Mila, चार महीने से पाँच महीने से फ्रस्ट्रेशन होके लोगों को, कोई पोर्चुगल चले गए, इवन मेरे दोस्त भी हैं जो आए थे, इवन डिलीवरी में आए थे वो लोग, कोई चला गया फ्रांस चला गया, कोई जर्मनी चला गया। जैसे जैसे उनकी अगर लिंक है आगे तो वो जा सकते हैं। मान के चलो किसी का लिंक ही नहीं है ना, जर्मनी में कोई किसी का बंदा बैठा ना फ्रांस में, वो कैसे जाएगा? ऐसे तो जाएगा नहीं, कोई किसी को काम भी देगा नहीं। तो जैसे वहाँ पे गए हैं फ्रांस और जर्मनी में, ऐसा नहीं है कि उनको वहाँ पे टीआरसी कार्ड मिल जाएगा, टीआरसी कार्ड मिलने वाला नहीं है उनको। लेकिन ये है कि वो लीगल छुपके से काम कर सकते हैं, वहाँ पे डिपोर्टेशन का इतना इश्यू होता नहीं है कि पकड़ लेंगे भेज देंगे, वहाँ इतना ऐसा नहीं है इलीगल माइग्रेंट का। लेकिन ये है कि उनके पास टीआरसी कार्ड है, अगर वो पकड़ेंगे भी तो फिर भी देखेंगे कि बंदा घूमने के लिए आया है या टीआरसी कार्ड है बंदे के पास, वो इलीगल में काउंट नहीं होगा। क्योंकि यहाँ से लास्ट ईयर एक लड़का गया था पोर्चुगल में और उसके पास जो टीआरसी कार्ड था वो जनवरी तक वैलिड था, जनवरी तीन तक उसका वैलिड था। तो अब पोर्चुगल में चला गया, कार्ड बनते ही चला गया था वो, ठीक जैसे मैं आया था, क्योंकि वो और मैं आपस में इंटरेक्ट हुए थे न्यू ईयर के टाइम पे, तब वो मेरी उससे बात हुई थी, तो कह रहा था मैंने यहाँ पे कंटिन्यू करना, नंबर एक्सचेंज कर लिया, लेकिन वो जैसे टीआरसी कार्ड उसका बन गया था वो चला गया था वो। तो अब वो उसी कार्ड से पूरा यूरोप ट्रैवल कर रहा है, ठीक है। पोर्चुगल की उसने फाइल लगाई है, वहीं पोर्चुगल में ही काम कर रहा है, लेकिन कभी नीदरलैंड जाता है, कभी कहाँ जाता है, उसी कार्ड के थ्रू जा रहा है, क्योंकि उसके पास Malta का टीआरसी कार्ड है। और लेकिन वो तीन तक, तक तीन जनवरी तक ही वैलिड है, उसके बाद तो वो चलेगा भी नहीं। लेकिन उसके एक्सपायर होने से के बाद सात या आठ महीने बाद उसको पोर्चुगल का टीआरसी कार्ड भी मिल जाएगा अगर प्रोसेस फास्ट रहा तो। तो जब भी आप आओ Malta के लिए तो पहले सबसे पहले आपने अपने एजेंट से क्या कंफर्म करना है कि क्या मुझे job मिलेगा जाते ही। अगर नहीं मिलेगा तो मुझे बता दो क्या सिस्टम है। ये ना हो कि आप आ जाओ और आपको यहाँ के job ना मिले, क्योंकि ये होता क्या है कि आप आते हो सप्लाई के थ्रू। अब Malta में जो होता है, क्या होता है कि यहाँ पे जो यहाँ के जो लोकल बंदे हैं वो आपको हायर करते होते हैं। हायर इन द सेंस कि आपसे वो काम ले रहे होते हैं, उन्होंने फिर आगे किसी और को बंदे को आपको सप्लाई करना होता है। अगर जैसे आपने इंडिया से आप यहाँ आ गए हो, ठीक है, आप उस बंदे के अंडर में हो, ठीक है, वो आपको बोलेगा कि कहाँ जाना है, कल तेरी वहाँ ड्यूटी है, कल वहाँ है, ऐसा है ऐसा है। क्योंकि आपको पता होगा कि मेरे, मैंने एक बंदे की इंटरव्यू ली थी मोहित की, वो भी इसी काम में ही आया हुआ है, वो भी सप्लाई में ही आया हुआ था, लेकिन वो बहरहाल सप्लाई में काम तो कर रहा है, साथ में पार्ट टाइम डिलीवरी भी कर रहा है वो। तो वो उसी में आया था, उसको पौने पाँच यूरो मिलते हैं, ठीक है, किसी को साढ़े चार यूरो मिल रहे होते हैं। ये कौन देता है? जिसके अंडर में आप हो, ठीक है। तो वो आपको साढ़े चार या पाँच यूरो या पौने पाँच के देगा, पाँच बहुत कम है जो आपको पाँच देंगे, लेकिन वो आगे जिसको आपको, जिसको उन्होंने दिया हुआ है, जिस मेन बंदे को, है ना, जहाँ पे आपने काम करना होता है, उससे वो सेवन यूरो, साढ़े सात यूरो वो ले रहे होते हैं पर आवर, ठीक है। आप जितना काम करोगे, जिस बंदे ने आपको यहाँ पे हायर किया था, ठीक है, वो आपसे क्या पैसा कमाएगा, ये यहाँ पे ये चल रहा है। अगर कोई भी डेलीगेशन अगर आपके होम कंट्री में आती है, ठीक है, आपसे फेस टू फेस अगर इंटरव्यू लेती है, तो समझ लेना कि आप डायरेक्ट जा रहे हो। मोस्टली उसमें भी से कोई कुछ ना कुछ इनडायरेक्ट हो सकते हैं, लेकिन मोस्टली केसेस में यही होता है कि वो होते हैं डायरेक्ट, ठीक है। आपको सीधा वो अपने कंपनी में लेके जाएंगी, जहाँ पे आपको छः यूरो सात यूरो के हिसाब से आपके क्वालिफिकेशन और आपके एक्सपीरियंस के अनुसार आपको काम मिलता है। अब यहाँ पे एक बंदा था, उसको ऐसे ही था, उसको काम मिल नहीं रहा था, तो चलो मैंने उससे बात की, मैंने कहा कि मैं कहीं लगवा देता हूँ। तो मैंने तीन चार रेस्टोरेंट में बात की, क्योंकि यहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन का काम होता है दोस्तों ऐसे मिलता नहीं है, ठीक है। पार्ट टाइम कंस्ट्रक्शन का काम यहाँ मिलता नहीं है, बहुत सारा कंस्ट्रक्शन का काम यहाँ है, लेकिन पार्ट टाइम कोई रखता नहीं है। रखता है फुल टाइम भी रखते हैं, वो इलीगली रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन वहाँ पे छापे बहुत ज़्यादा पड़ते हैं। दो चार बंदे डिपोर्ट भी हुए हैं इसी काम पे, क्योंकि अगर आपके पास ऐसे करोगे तो आ, पता ही है आपको इलीगल में काउंट होगे। तो बोलता है कि बंदे को खाना वगैरह बनाना आता है। मैंने उससे पूछा कि क्या क्या बना लेते हो, कहता भाई मुझे कुछ आता नहीं है। अब आपको कुछ आता ही नहीं है तो बंदा क्यों रखेगा आपको। यहाँ पे बिल्डिंग बन रही थी मेरे घर के पास में, वहाँ पे प्लम्बिंग का काम चल रहा था, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, तो प्लम्बिंग के लिए उसको रिक्वायरमेंट थी, तो कुछ भी नहीं आता बंदे को। तो जब भी आप आओ तो ऐसे मत करो कि भाई मैं मामा के घर जा रहा हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं, कुछ काम सीख के आओ, ठीक है। ये मत सीख के आओ कि हाँ भी मैं डिलीवरी करूँगा तो डिलीवरी में जा रहा हूँ। यहाँ पे ऐसा नहीं है दोस्तों कि आप डिलीवरी में आ रहे हो तो आपको तुरंत आके काम मिल जाएगा, ठीक है। तुरंत काम नहीं मिलता यहाँ आके। कई की कंपनीज होती हैं जिसमें आपका बोल्ट की आईडी बनने में ही पंद्रह से बीस दिन लगा देती हैं, ठीक है। अगर आपके पास कोई हुनर होगा, कुछ काम आता होगा, कार्ड आ जाने के बाद आप जॉब प्लस से हैं, जॉब प्लस में जाके अपने आप को रजिस्टर करके आप पार्ट टाइम job job कर सकते हो। काम की यहाँ पे कमी नहीं है, बस हुनर की कमी है। काम आपके पास होना आना चाहिए कोई ना कोई। नाई का काम सीख के आ जाओ, नाई के काम की बहुत वैलिडिटी, बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिमांड है, बहुत सारे नाई की काम करते हैं यहाँ पे। जब भी आप यहाँ आओ, अगर आपने नाई का काम सीखा हुआ है, आप एशियन बंदों के ही बाल काट के आपको बहुत पैसा मिल जाएगा, ठीक है। ग्रुप बना के रख लो, <clears throat> हेयर कट इंडियन फेसबुक में बना लो। मैं कहता हूँ कि आपको ही आ, को लोग ढूंढेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो हेयर कट है मिनिमम आठ है और दस और पंद्रह के बीच में हेयर कट है। पाँच यूरो ले लो आप, सामान ले आओ सारा हेयर कट का, ठीक है। दुबई में भी तो यही करते थे, दुबई में दस यूरो ले, दस ग्राम लेते थे, और जो आ, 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 क्या कहते हैं फ्राइडे को और सैटरडे को जैसे छुट्टी होती थी तो जो वहाँ पे जितने भी हैं मोस्टली बंगाली बंदे सारे हेयर कट ही करते थे वहाँ पे। पाँच पाँच ग्राम वो लेते थे, पैसा उनका बन जाता था अच्छा खासा। तो कुछ ना कुछ सीख के आओ दोस्तों। ऐसे मैं जिस भी बंदे मुझे पूछते हैं क्या सीख के आऊँ, मैं सबको बोलता हूँ कि हाथ में कोई ना कोई हुनर लेकर आओ, ठीक है। <clears throat> ऐसे नहीं कि यार मैं हेल्परी के लिए जॉब ढूंढ रहा हूँ सर, मैं हेल्परी में कहीं लगवा दो, ऐसा मत करो यार। कुछ ना कुछ काम सीख के आओ ताकि आपको यहाँ की आ, किसी कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि यहाँ पे लाइफ को स्पेंड करना बहुत मुश्किल है। ऐसा नहीं कंपनी आपको रूम नहीं देगी, ट्रांसपोर्टेशन नहीं देगी, सारा खुद का होगा, कमाओगे तभी खाओगे, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाएगा यहाँ पे। अब मैंने जिन जिन लड़कों को मैंने रूम दिलवाए हैं, अब वो जो ऑनर है मुझे फ़ोन करके बोलते हैं यार आपने कैसा बंदा दे दिया, वो मुझे रूम रूम का रेंट दे नहीं रहा है टाइम पे। मैं जब पूछता हूँ कहते भैया काम ही नहीं मिला अभी तक। बताओ मैं अब क्या कर सकता हूँ, रूम भी दिलवाया है और ऑनर मुझे बोलता है कि रूम का रेंट भी दे ही नहीं रहा है वो। क्यों? काम नहीं मिल रहा है प्रॉपर से, बीच में जाता है बीच में नहीं जाता है, जैसे जैसे डिमांड होती है उसके हिसाब से बुलाते हैं। अगर उसको कुछ ना कुछ काम आता होगा, ठीक है, वो पार्ट टाइम यहाँ पे बहुत आपको काम मिल जाएगा, बस आपको काम आना चाहिए दोस्तों, ठीक है। रेस्टोरेंट का काम सीख के आप पिज़्ज़े का काम सीख लो यार, ठीक है, पास्ता का सीख के आओ, ठीक है। ये चीज़ें ऐसी हैं आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी अगर आप यहाँ पे सीख के आते हो। ड्राइविंग के लिए, डिलीवरी के लिए, चलो आपने अगर इसका वीज़ा लगाया, साथ में पार्ट टाइम कुछ सीख लो, ठीक है, वो सीख लोगे तो आपको यहाँ आके फ़ायदा होगा। तो ये थी बहुत सारे जॉब्स, बहुत सारे लोग जॉबलेस हो चुके हैं जिनको पास job nahi hai. अगर आपके, आप किसी भी काम के लिए आप आए हो यहाँ पे, किसी भी कैटेगरी में आपको एजेंट ने आपको वीज़ा लगवा के दिया है, आप वो मत सोचो कि मुझे जाते ही मिल जाएगा। प्लीज़ कोई ना कोई आप काम सीख के आओ, कुछ भी काम सीख लो, ठीक है। अगर आपके हाथ में हुनर होगा तो आपको यहाँ पे जॉब मिलेगी। एसी टेक्नीशियन हो गया, इलेक्ट्रिशियन हो गया, इसकी भरपार पड़ी हुई है, बस बंदा चाहिए, बस यहाँ पे बंदा होना चाहिए अवेलेबल, तुरंत उसको काम मिल जाता है। तो शेयर कर देना, लाइक कर देना। Thank you so much.